इसको खाने के बाद आप बटर चिकन को भूल जाओगे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और यह बनाने में भी बटर चिकन से ज्यादा असान है तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने लिए 500 ग्राम चिकन इसमें मैं डाल दूगी एक टी स्पून नमक एक टी स्पून काली मिर्चो का पाउडर इसमें जाएगा आदा टी स्पून हल्दी पाउडर इसको हम चिक्किन में आची तरह से मिला लेगे और इसको मारिनेट करने के लिए रख देगे तीस मिनिट तक चिक्किन जब तक मारिनेट हो रहा है हम कुछ तैयारिया कर लेते हमारी रिवी के लिए यहापे मैंने एक मिक्सर जामे पंदरा कार्जू डाल दिये हैं और इसमें मैं डाल दूगी पार्च टेबल स्पून दही इसको हमें फाइन पेस्ट बनाना है बिल्कुल ऐसे ही आपको पेस्ट बनाना है यहापे मैंने एक टमाटर को ले लिया है इसको मैं रफली चॉप करके वही मिक्सर में डाल दूगी और इसमें हम मिलाएगे दो टेबल स्पून टमेटो का चप इसका भी हमें बारिक सा पेस्ट बनाना है बिल्कुल इसी तरह से आपको यह चीजे रेडी रखनी है यहापे मैंने एक पैन को फ्लेम पे चड़ा दिया है इसमें मैं डाल दूगी तीन टेबल स्पून टेल टेल हमारा जैसे गरम हो जाएगा हम इसमें डाल देगे एक बारी कटी वी प्यास को और प्यास को हमें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है क्यास जैसे ही light golden brown color का हो जाएगा हम इसमें डाल देगे एक टेबिल स्पून जिंजर गालिक पेस्ट जिंजर गालिक पेस्ट को डालने के बाद हम इसको एक दो मिनित तक चलाते रहेगे इसके बाद हम इसमें आड कर लेगे हमारे marinated chicken को और chicken के color change होने तक हमें इसको इसमें the color जैसे ही change हो जाएगा हम इसमें आड करतेगे हमारी tomato paste को सब्मीटो पेस्ट को एड करने के बाद हमें इसको चलाते रहना है जब तक इसका तेल अलग न महJack not तब तक हमें उसे चलाते रहेगे इसको आम कुछ देर तक धक के पकाएगे बस 4-5 मिनिट तक हमें इसको बंद करके पकाना है , बीच बीच में चेक करते भी रहना हमें मैंने इसको चेक कर लिया है इसका तेल अलग हो चुका है अब देख सकते हो इस पॉइंट पे मैं इसमें कुछ मसाले आड़ कर लोगी इसमें मैं आड़ करूगी 1.5 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्चो का पाउडर 2 टीस्पून दन्या पाउडर और 1.5 ट प्राय हो चुका है इसलिए हम थोड़ा पानी मिला लेगे इसमें या पे मैंने डाल दिया इसमें एक चौटाई कफ पानी मसाला हमारा अची तरह से पक चुका है अब हम इसमें डाल देगे काजू का पेस्ट इसको भी हम अची तरह से मिलाएगे और इसको तब तक अब देख सकते हो कि तेल अलग हो चुका है, अभी हम इसमें डाल देगे एक कप पानी, और इसका ग्रीवी बना लेगे, इसको उबालानी तक हमें इसको पकाना है, उबाल जैसे आजाएगा इसमें, हम इसमें नमक डालेगे, स्वादनुसार, अभी हम इसमें डाल देगे, आदा टी स्पून गरम मसाला पाउडर, इसको हम अची तरह से मिला लेगे ग्रीवी में, और इसको कुछ देर तक दख के पकाएगे हम, बस दो तीन मिनित तक हमें इसे पकाना है, ग्रीवी थोड़ा गाड़ा हो चुका है, अब देख सकते हैं, अभी हम इसमें आड़ कर लेगे, डोटी स्पून, कस्तूरी मीती, यहां पे मैंने कस्तूरी मीती को थोड़ा भून कर, इसका पाउडर बना लिया है, इसको अच्छी तरह से मिला लेगे हम, इसमें हम डाल देगे तीन मिर्चिया हरी मिर्चियों को मैंने तीन हरी मिर्चियों को मैंने पुड़ा सा चीरा लगा के इसके उपर डाल दिया है मैंने और यहापे मैं डाल रही हूँ इसमें वन टेबल स्पून फ्रेश क्रीम यहां पर मैंने अमूल फ्रेश प्रीम का इस्तमाल किया यह सब डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला लेगे हमारा डिश अभी तयार हूँ चुका है इसको हम गानिश करेगे धन्या के पत्तों से इसको बारिक काटकर मैंने उपर से डाल दिया यह चुआ तो कैसे लगी आपको यह रेसेपी मुझे कम्मेंस में ज़रूर लेकना थैंक यू फो वचिंग